जेहन सात्यों बोद वो सागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल एनायस ऑनलाइन हब में जहां दोस्तों मिलते एनायस से जोड़ी ताज़ा अप्डेट एवं लेटेस्ट अप्डेट दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एनायस पास सिछको का जिसका भी रिजल्ड में जो है एंसी लिखावा आ रहा है और नौट सटिस्फाइ यह को कैसे सुधार किया जाए क्योंकि एक से डिख लाग से च्टाइब करेंगे यहां पर इस वीडियो में आगी बढ़ने से पहली चाप्स्का concerit कर लिजये ख और ऐसे ही हर एक रोज एक नया नया वीडियो आपको देखने को मिलता है ना इससे जूड़ी ताज अपडेट तो दोस्तों आए हम लोग यहां पर देखते हैं कि आज जो ताज अपडेट आ रहे हैं सर्टिफिकेट को जांच कर लेकर एक बहुत ही बड़ा एक आदेस आया है कि यहां पर जितने भी जो है 50% से यानि बिलो है उससे कम है उसका जो है जांच का आदेस आया है उपर से पहले बें मैं इसका अपडेट दे चुका हूं जो कि इस इक्छा मंतरी मानव संसाधन अचाडी मिनिस्टर से जो अपिल की है इसको लेकर तो यहां पर देख सकते हैं लिखावा है कि राज के डिपलोमा इन एलेमेंटरी एडुकेशन यानि डियलेट पास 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 चको के सर्टिपिकेट की जांच की जाएगी और नाइस के माईधम से करने और जिसकी सर्टिपिकेट में एंसी लिखावा रहा है आप देख पार होंगे दोस्तों कि यह सरे से सिचकें जिसका सर्टिपिकेट में एंसी लिखावा रहा है वह अपडेट भी कर दिये और अगर बात करें इसकी ओपीस से लिंक को भी बंद कर दिया जा चुका है ऐसे में सिचकों के साथ काफी बड़ी जो है प्रॉब्लम आ रही है जिसके पास सर्टिपिकेट में और नॉन सर्टिपाइड लिखा उसके जो है सट्टिपिकेट की जांच की जाएगी इसके बाद ही उन्हें जो है भुक्तान यानि मानदेई दिया जागा यहां पर देख सकते हैं इसके लिए जहारकन सिक्षा पर योजना सभी डियो डिया सी को जो है निर्देश दिया है और राज की करीब देख सकते हैं पर पचीस सो ऐसे हैं जिन्होंने एनाइस के जेरिये डियलेट तो पास किया है लेकिन सट्टिपिकेट में एंसी लिखा हुआ रहा है तो आप लोग निचे में कॉमेंट कीजिएगा कैसे ऐसे हिच्छा के जिसना अभी तक भी एंसी ने सब्सक्राइब है और जो है एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था राजनी राजची रिजनल संटर से 2017 में उसमें लिखा हुआ था साफ साफ मेरे पास नहीं है तो मैं उसको दिखा देता उसमें लिखा हुआ था कि जिसका जो है ग्रेज्वेशन में 50 परसन है उसको सब्सक्राइब नहीं है तो नाइस के माइधम से आप जो है अपने इंटर याने डियलेट के साथ साथ आप जो है और डिमांड एक्जाम दे के आप अपने बढ़ाएंगे तभी आपका जो है सट्पिकेट आपको दिया जा गए यह माने सीवी सरमाजी का कहना है अभी ऑप आपको अभी दिखाए पड़ेगा दोस्तों इसके ओपिसल वेबसाइट पर देखे तो यहां पर लिखा हुआ है कि इनपोर्टन नोटिस और यहां पर लिखा हुआ है इजीवलिटी यानि योगता तो पहला नमबर अगर कोलम में अगर देखते हैं तो आप कि यहां पर द पर एडिमेशन इन डियालेड ओलेट फॉर अंट्रेंड इन सर्विस टीचर इस फिप्टी पर्शन मार्क यहां पर देख सकते हैं सिनियर सेकंडरी ट्वेल्ट और इको फैलन्स यहां पर लिखा हुआ है ट्वेल्ट और एको फैलन्ट यानि दोस्तों इसका यह मतलब होता है कि ट्वेल्ट में आपका होना चाहिए या उससे जैसे ग्रिवेशन में वहां भी होने से चलेगा इको फ्लेंट का मतलब तो दोस्तों ही होता है फोर यहां पर लिखा हुआ कि फोर स्टी सी ओवी सी पीएच कंडिडिट एज रिलेक्सेशन फाइफ पर्सन एडिम सन यान क्लास 12 में आपकी जो इनपोर्टेंट परसंटेज होने चाहिए इसके हिसाब से होने चाहिए तभी आपकी डिलेट के सर्टिफिकेट को इसु करा जाए पांच नमबर वाले को आप सही से अगर पढ़ते हैं डिलेट सर्टिफिकेट विल भी इसु वेन योर फिप्टी पर सब्सक्राइब करने को बाद आपको 50 परसंट होना चाहिए तभी आपकी सट्पिकेट जो है इसु करा जाएगा आधरवाज नहीं करा जाएगा और यहां पर देखेंगे लिखावा है कि in case of teacher have not 50 परसंट यहां पर नहीं है तो जो है यहां पर सब्जेट में दो सब्जेट में तिर यानि चार सब्जेट तो है maximum आप दे सकते हैं वहां पर लिंक दिया हुआ यहां पर जाके यानि जोभी सच्छक अभी तक on demand नहीं भर है तो किर्पाखर के जो on demand भार भार दे नहीं तो आपकी एंसी जो समाझता हैं वो कभी नहीं हटेगी जब तक आप जो है 50% जेनरल से हैं तो 50% आपको पूरा करना पड़ेगा अगर OVC, STHC, PH से हैं तो आपको जो है 45% पूरा करना पड़ेगा और उसको जो है जब किलियर करेंगे तो आपको जो है यह सट्पिकेट जो आपने रिजिनल सेंटर में जमा करना पड़ेगा तभी आपकी जो है सट्पिकेट में एंसी किलियर होगा और एंसी किलियर तभी होगा जब आपका 50% होगा अभी फिलाल इस पर काम नहीं हो रहा है लेकिन जो है कहा जा रहा है कि फिर से पोडल खुला जाएगा यहां पर देखते हैं कि जिसका इंटर्मीडियन में 50 पर्शन नहीं तेवसे अभिहार्तिु को इंटर्मीडियन परिक्छा फिर से दी ती यहां पर आगे कहना अगे कि जेए पीसी के सभी जिला को निदेज दिया है कि जिला पद्धकारी यानि कायर करम जीला कायर करम पद्धकारी होंगे यह कमेटी स्कुल वार परासिच्च के वो डियलेड में यहां सी किलियर पर्मानपत की सहित्ता की जांच करेगी और यहां पर देख सकते हैं और इससे पहले में एक आपको जो है नोटिस दिखाया था कि उसमें माइन जो है शिक्षा मंतरी ने जो है चार्डी मिनिस्टर से अपील की है इसको लेकर इस आधार पर जो है संबंदित परासिच्च का अप्रेल मेने से बकाया भुकतान किया जाएगा साथी अपरसित परासिच्च को को सर्टिपिकेट में अंसी रह जाता है तो उन्हें जो जो आपडेट थी दोस्तों उसके बाद जो है यह दूसरा अपडेट आया यहां पर कि ने केंद की परतिक्षा की जा रही है इसमें देख पार होंगे कि यहां पर सिक्षा मुंतरी ने जो है एचार्डी मिनिस्टर यानि केंद्री मानौ संसाधन विकास मुंतरा रहें रमि अपडेट मैंने इसके बारे में आप लोग को बता चुका हूं यहां पर दिखेंगे लिखा कि आना इसके माइदम से जो बिसेस को चलाया गया था उसमें जो है इतना जो है डेलेट में पास नहीं थे और इतना जो है पेंडिंग में मतलब एंसी लिखा वायर आ रहा है लिखा हुआ है अभी कि जिसके भी 50% से कम है यानि जेनरल से अगर बिलोंग करते हैं तो आपका जो 50% होना चाहिए अधरबाज अगर नहीं करते हैं तो आपकी यह मुसीबत आ सकती है कि अंसी नहीं होगा लेकिन अंसी पर जो है बात की जा रही है पपू सर की दुआरा य यहाँ पर कहा गया की जो भी यहाँ पर अपरसिते हैं इसको एक मौका देने का जो है सिक्षा मंद्र ने जो है मनवसं साधन से अपील किये और उसका जबाब अभी तक नहीं आया है और उसके ने 2019 तक जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि 31 माश तक जो है सभी को ट्रेंड करना था उसके पास समय नहीं था यहां पर देखेंगे कि बजट सत्र आज जो है बजट सत्र की जो है पहली दिन है तो दोस्तों इसी तरह लेटेस्ट अपड़िट के साथ चैनल पर बने रहे हैं जो भी अपड़िट आएगा मैं चैनल के माइदम से देता रहूंगा तो जे ही पास से जो है उन्सेमल की से लिट आए बने भी तरह लेजन आए जो है व चैनल